नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Tina tips and tricks में। आज हम राजस्थान की प्रसिद्ध मारवाड़ी मिर्ची की सब्जी बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये ढाई सौ ग्राम हरी मिर्ची है। इन्हें धोकर हमने अच्छी तरह सुखा लिया है। अब इनके हम टुकड़े करते हैं। टुकड़े हमें ज़्यादा छोटे नहीं करने हैं। अब हमको मिर्ची से बीज अलग करने हैं, तो इस तरह से आप इनके बीज अलग कर लीजिए। इन्हें हम एक टोकरी में डालेंगे और इस तरह से इनके बीज अलग कर लेंगे। देखिए, सारे बीज टोकरी से बाहर निकल जाएंगे। गैस ऑन करके उसके ऊपर हम कढ़ाई रखते हैं। अब कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल में हरी मिर्च बहुत अच्छी बनती है। तेल को स्मोकी फ्लेवर तक गरम करना है। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब गैस की फ्लेम स्लो कर दें। इसमें आधी चम्मच राई, दो पिंच हींग, आधी चम्मच सौंफ डालकर हिलाएं और मिर्ची डालकर फटाफट ढक दें ताकि तेल के छींटे हमारे ऊपर ना आए। अब ढक्कन हटा के इसको तेल मिर्चियों को तेल में अच्छी तरह कोट होने दें। अब इसमें आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक, डेढ़ चम्मच भीगी हुई मेथी डालें और हिलाएं।
इसमें आठ दस दाने शक्कर के डालेंगे, जिससे मिर्ची अपना कलर बरकरार रखे। अब एक दो मिनट तक इसको ढककर पकाएंगे। तीन चार मिनट के बाद ढक्कन हटाकर मिर्चियों को हिलाएंगे। अब इसमें आधी चम्मच सूखा धनिया। सूखा धनिया हमें ज्यादा नहीं डालना है, नहीं तो हमारी मिर्ची का कलर ब्लैक लगेगा। दो बड़ा चम्मच दरदरी कुटी हुई सौंफ, वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच अमचूर पाउडर। अब सबको एक साथ मिक्स करके चलाकर पकाना है। तैयार है हमारी मारवाड़ी मिर्ची की सब्जी। अब गैस की फ्लेम बंद कर दें।